डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है संविधानवाद की समस्याओं को कैसे हल किया जाए। तो इसमें पॉइंट नंबर एक है प्रभुसत्तात्मक शक्तियों का होना। अराजकतावाद से बचने के लिए राज्य के पास प्रभुसत्तात्मक शक्तियों का होना अति आवश्यक है। इसका अर्थ है कि राज्य के पास आंतरिक और बाह्य प्रभुसत्ता होनी चाहिए। कोई भी व्यक्ति या संस्था राज्य कानून के ऊपर नहीं होना चाहिए। किसी दूसरे देश या राज्य को आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं होना चाहिए। पॉइंट नंबर दो है वैधता को बनाए रखना। वैधता को संकट नहीं होना चाहिए। सरकार और आर्थिक प्रणाली के प्रति लोगों का विश्वास बनाए रखना चाहिए। जनता ये महसूस करे कि ये उनकी सरकार है और वे किसी भी समस्या का सामना करने के लिए तैयार है। ब्रिटिश राजनीतिक प्रणाली में राजतंत्र के लिए कभी भी गहरा संकट पैदा नहीं हुआ, क्योंकि ब्रिटिश प्रजा की राजतंत्र में गहरी आस्था है। वे इसे किसी भी कीमत पर खोना नहीं चाहते। पॉइंट नंबर तीन है राष्ट्रवाद का होना। संविधानवाद का संकट टालने के लिए ये आवश्यक है कि संविधान में राष्ट्रीय आत्मनिर्णय के सिद्धांत को मान्यता प्रदान की जाए। हम उदाहरण दे सकते हैं कि संवैधानिक राज्य की बनावट को राष्ट्रवाद की उन शक्तियों ने ध्वस्त किया है जिन्होंने अपना सिर उठाया और आखिरकार वे संवैधानिक राज्य की विघटन का कारण बन गई। बांग्लादेश गणराज्य का उभर कर सामने आना इसी तथ्य का ज्वलंत और आधुनिक युग की घटना की विशाल है। हम उदाहरण सोवियत संघ की पद्धति की भी प्रशंसा करते हैं, जहाँ संविधान में राष्ट्रीय एकता का सिद्धांत शामिल किया गया है। सोवियत संघ के प्राधिकारियों ने विशिष्ट राष्ट्रीय वर्गों को पूर्ण मान्यता प्रदान करके राजनीतिक एकता को प्राप्त करने की नीति का अनुसरण किया है। इसमें हर इकाई को संघ से अलग होने का अधिकार प्राप्त है, जो सोवियत संघ को एक परिसंघ का रूप प्रदान करती है। अगला पॉइंट है विधानमंडल के कार्यभार को कम करना। संविधानवाद की समस्याओं को हल करने के लिए यह भी आवश्यक है कि विधानमंडल के कार्यभार को कम किया जाए, ताकि विधानमंडल अपनी जिम्मेदारियों को कुशलता से पूरी तरह निभा सके। खास तौर पर एकात्मक राज्यों में विधानमंडल के कार्यभार को कम करने के लिए कदम उठाने अति आवश्यक हैं। स्ट्रोंग का सुझाव है कि एकात्मक राज्य संघवाद की योजना की तरह अपने को अनेक छोटे छोटे राजनीतिक निकायों में इस प्रकार विभाजित कर ले, जिससे उसके पास केंद्रीय परियोजनाओं के लिए केवल वे ही शक्तियाँ रह जाएँ जो सामान्य हित के लिए आवश्यक हों।
प्रथम इंग्लैंड जैसी संसद पर लदा हुआ अतिरिक्त बोझ हल्का किया जा सकता है और दूसरा कार्यपालिका के कार्य पर और अधिक सतर्क निरीक्षण संभव बनाकर नौकरशाही के खतरे को कम किया जा सकता है। नंबर तीन है, ये बात सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, राजनीतिक राजनीति को रोचक बनाई जा सकती है। स्वशासन की इकाइयाँ केवल स्थानीय संस्थाएँ नहीं होंगी, वरन संसद के साथ प्रभुसत्ता में हिस्सा बांटने वाली संस्थाएँ बन सकती हैं। अतः सी एफ स्ट्रोंग ने इस सुझाव को से हम बिल्कुल सहमत हैं कि राष्ट्रीय लोकतंत्रात्मक संविधानवाद को जीवित रखता है तो हमें स्वीकार करना पड़ेगा कि लोकतंत्र के अनेक रूप हो सकते हैं और उनके आदर्श रूप को पाने के लिए कदाचित बहुत से प्रयोग भी आवश्यक हैं। ये था आज का टॉपिक। Thank you.